गाइस जिन्होंने कल की वीडियो नहीं देखी उन्होंने आज दो ट्रेड मिस कर दिए, एक अप साइड का और एक डाउन साइड का, दो ट्रेड मिस किए। अगर आपने लिए हैं ट्रेड, ठीक है, तो बताना कि आपने सी साइड प्रॉफिट किया है या पी साइड प्रॉफिट किया है। अगर आपने कल की वीडियो देखी होती जिसमें अपन ने पहले प्रिडिक्ट किया था, मतलब एनालाइज किया था कि कल मार्केट में क्या क्या हो सकता है, कहाँ पर एंट्री लेनी चाहिए, कहाँ पर एग्जिट लेना चाहिए, ठीक है, तो वो लोग प्रॉफिट बना पाए होंगे, ठीक है। तो इसीलिए बोलते हैं वीडियो को कंप्लीट देखा करो, लाइक किया करो, शेयर किया करो। तो अब देखो आज की जो मार्केट है उसको जो हो गया सो हो गया। अब आप अब देखो कि मंडे को अपन क्या कर सकते हैं, कैसे ट्रेड प्लान कर सकते हैं, ठीक है। ये लाइन आपको ये अपन ने कल की वीडियो में ही लगा ली थी, ठीक है, कि इस तरीके से इस रेंज में मार्केट चल रही है, कहाँ पर एंट्री लेनी है पुट की, कहाँ पर लेनी है कॉल की, ठीक है। अब यहाँ पर देखो क्या हुआ, मंडे को क्या क्या हो सकता है और ट्रेड कहाँ लेंगे। पहले ये समझते हैं कि क्या हो सकता है, उसके बाद ट्रेड कहाँ पर लेंगे। तो यहाँ पर देखो ये वाला अगर लेवल इस तरीके से चल रहा है, ठीक है, तो यहाँ पर ये बन गई है इंडिसीजन कैंडल। तो अब मंडे को जो बनेगी कैंडल, अगर तो बुलिश बन गई यहाँ पर तो इधर की रैली अपन देखेंगे। अगर ये ब्रेकआउट हो गया, ठीक है, यहाँ पर कोई बेरिश कैंडल बन गई तो फिर अपन को इधर की रैली देखने को मिलेगी। चलिए ये तो हो गया सिंपल व्यू, ठीक। अब देखते हैं कि मंडे को अपन बड़े प्रॉफिट कैसे जनरेट कर सकते हैं, ठीक है। सिंपल समझो, यहाँ पर ये देखो ये वन आवर का चार्ट हो गया और यहाँ पर वन आवर के चार्ट पर देखोगे तो सेम वही लेवल्स अभी चल रहे हैं, ठीक है। और यहाँ पर ये वाली इसमें अपन ने स्कैल्पिंग की, ठीक। अब इसको लगाते हैं पंद्रह मिनट, पंद्रह मिनट। अब पंद्रह मिनट में देखो क्या है और मंडे को कैसे प्लान करना है, ठीक। पहले तो आज का ट्रेड देख लेते हैं यहाँ तीन मिनट के टाइम फ्रेम पर, और यहाँ पर देखो तीन मिनट का टाइम फ्रेम ये अपन ने लगाया। यहाँ पर बाज़ार ओपन हुआ, ये देखो ये नौ पंद्रह की कैंडल है, ठीक है। और आपने अगर वीडियो देखी है कल की तो यहाँ पर ये वाला देखो, यहाँ पर बेरिश हरामी कैंडल बनती है और अपन इधर का ट्रेड प्लान करते हैं और ये एग्जिट होता है, ठीक है। ये एग्जिट हो सकता था आपका, लेकिन अगर आपने वीडियो देखी होती तो। दूसरा ट्रेड ये देखो, एक ये बुलिश हरामी कैंडल बनी है और ये वाला, ठीक। दूसरा ट्रेड ये, दूसरा ट्रेड ये, और तीसरा ट्रेड एक ये, ये ट्रेड बहुत बढ़िया अपने लेवल पर बना है और ये वाला, बस ये तीन ट्रेड बने हैं जिसमें से एक ये, क्योंकि ये वाला तो पहले ही कैंडल के उसमें आ जाता है तो ये कैप्चर नहीं हो पाता, लेकिन एक ये ट्रेड और एक ये दो ट्रेड, ये दो ट्रेड समझ लो नहीं आप समझ पाए अगर आपने वीडियो नहीं देखी है तो, ठीक है। चलिए अब मंडे को बाज़ार अगर इसके नीचे ओपन हो गया तो अपन इधर का ट्रेड देखेंगे, ठीक है, पुट साइड का। और अगर इसके बीच में ओपन हो गया, ठीक है, इस बीच में कहीं ओपन हो गया ठीक है, तो फिर क्या करेंगे, यहाँ पर देखेंगे टाइम बिताकर अगर ब्रेकआउट देगा तो इधर का ट्रेड, और अगर अपसाइड की तरफ चलेगा, ठीक है, अपसाइड की तरफ ब्रेकआउट करेगा तो फिर इधर का ट्रेड अपसाइड का, इसको ब्रेक करेगा तो यहाँ तक का ट्रेड अपन देखेंगे। और अगर गैप अप ओपन हो गया, ठीक है, यहाँ पर, और एक हरी सी कैंडल बनाकर यहाँ चला गया और यहाँ कोई शूटिंग स्टार या कोई भी बेरिश सिग्नल मिला तो अपन पुट साइड का ट्रेड फिर से इनिशिएट करेंगे, क्योंकि ये लेवल्स अपने पास रहेंगे रेजिस्टेंस के लिए, ये वाला, ठीक है। तो ये अपन ने देख लिया मंडे का, बिल्कुल सिंपल। ये देख लो ना, ये वाले देख लो, एक ये देख लो, ठीक है, ये देख लो यहाँ पर, ठीक है, शूटिंग स्टार या कोई भी बेरिश सिग्नल मिलेगा, या यहाँ पर कोई बेरिश सिग्नल मिलेगा, यहाँ ओपन हुआ और इधर की तरफ यहाँ पर बुलिश सिग्नल बन गया, ठीक है, प्राइस एक्शन अपसाइड का बन गया, तो इधर को अपन जो है कॉल साइड का ट्रेड इनिशिएट कर देंगे, ठीक है। चलिए ये देख लिया अपन ने बैंक निफ्टी में, और अब निफ्टी में देखते हैं। निफ्टी में देखो, ये देखो निफ्टी की पहले की लाइन है, अगर आपने वीडियो देखी होती तो आज आप ट्रेड बढ़िया ये कैप्चर कर पाते, ठीक है। बिल्कुल सिंपल देखो, ये देखो यहाँ पर ओपन हुआ, ठीक है, यहाँ पर ओपन हुआ, पहली कैंडल पर एंट्री नहीं बनती, ठीक है, उसके बाद ये ब्रेकआउट पर यहाँ पर एंट्री बनती है और ये मोमेंटम सौ डेढ़ सौ पॉइंट का है लगभग, ये कैप्चर होता, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर फिर से सपोर्ट ले गया है बाज़ार और फिर से अपसाइड है। अब अगर यहीं पर ओपन हुआ, इसके नीचे, इस लाइन के नीचे ओपन हुआ, ठीक है, तो ठीक है, इस लाइन के नीचे ओपन हुआ, ये लेवल कौन सा है ये अपन देख ली, देख लेते हैं। यहाँ देखो बाईस हज़ार के नीचे मान लीजिए ओपन होता है, ठीक है, तो अपन जो है इस साइड का ट्रेड देखेंगे जब ये ब्रेकआउट होगा। और अगर यहाँ पर ओपन होता है, यहाँ कोई बुलिश कैंडल बनती है तो एक ट्रेड यहाँ सौ डेढ़ सौ पॉइंट कैप्चर करेंगे। और यहाँ अगर ओपन हो जाता है इसके आसपास, ठीक है, यहाँ पर बाईस हज़ार और बाईस हज़ार यहाँ पचास के बीच में कहीं ओपन होता है और इसको ब्रेक करेगा तो अपन इधर का प्लान करेंगे, ठीक है, ये वाले ट्रेड प्लान करेंगे। और अगर यहाँ नहीं ओपन होता है, इधर ओपन हो जाता है कहीं, ठीक है, बाईस हज़ार दो सौ के करीब करीब मान लीजिए, तो यहाँ पर अगर शूटिंग स्टार या कोई बेरिश सिग्नल मिल गया तो डाउन साइड का ट्रेड इनिशिएट कर लेंगे, क्योंकि ये रेजिस्टेंस रहेगा। और अगर यहाँ पर कहीं ओपन होता है और यहाँ थोड़ा सा अगर टाइम बिताएगा तो अप साइड, अगर ओपन हुआ उसी फ्लो में निकल गया फिर कैप्चर नहीं हो पाएगा, फिर नहीं लेंगे, फिर यहाँ आकर कहीं रुकेगा, ठीक है, तब अपन जो है ट्रेड इनिशिएट करेंगे। और अगर डायरेक्ट यहाँ पर ओपन हुआ और इसी फ्लो में लेंगे तो फिर ट्रैप हो जाएंगे, ट्रैप हो सकते हैं, इस चीज़ का ध्यान रखना, ठीक है। चलिए, उम्मीद है वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, जानकारी समझ आ गई होगी, वीडियो पसंद आई होगी। अगर अच्छी लगी तो लाइक कीजिए, कोई सवाल है, कोई सुझाव है तो वीडियो के नीचे कमेंट कीजिए। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया।